नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हिमांशु श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Shreyash Tech YouTube channel. दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री शौचालय योजना के बारे में। एक नए पोर्टल को लॉन्च कर दिया गया है जिसके माध्यम से अब आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही मात्र 2 मिनट में अपना या किसी का भी ऑनलाइन शौचालय के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और आवेदन करने के साथ साथ अगर आपका आवेदन अप्रूव हो जाता है तो आपको यहाँ पे 12,000 रुपये आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो कौन सा वो पोर्टल है, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या इसका प्रोसेस है, सब कुछ इस वीडियो को complete process step by step हम बताने वाले हैं। तो अगर आप भी शौचालय के लिए ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना होगा। और वीडियो पसंद आ जाए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको इस पोर्टल पर चले आना है जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जैसे आप इस पोर्टल पर लॉगिन होते हैं थोड़ा सा आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ आपको देखने को मिलेगा महत्वपूर्ण लिंक, ठीक है। उसके नीचे आपको देखने को मिल जाएगा ग्राम प्रधान, यहाँ पे ग्राम प्रधान द्वारा पंचायत भवन अंत्येष्टि स्थल एवं व्यक्तिगत शौचालय की मांग हेतु आवेदन। तो आपको बस इसी वाले देख सकते हैं यहाँ पे न्यू का बिलिंग कर रहा है, तो बस आपको इसी वाले लिंक पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं फिर आपके सामने देखिएगा कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेना है। वेट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखने को मिल जाता है शौचालय की मांग किए जाने हेतु आवेदन, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे 3 ऑप्शन ऊपर देखने को मिलेगा। यहाँ पे व्यक्तिगत शौचालय जो दिया हुआ है पहले तो आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। अब जैसे इसको सेलेक्ट करिएगा तो देखिएगा आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ आपको देखने को मिलता है व्यक्तिगत शौचालय के निर्माण से संबंधित आवेदन का प्रकार, तो आपको इस वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। जैसे इसको सेलेक्ट करिएगा तो यहाँ आपको देखने को मिलता है 2 ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पर अगर पहले से आपका शौचालय बना हुआ है उसको आप रिट्रोफिट करवाना चाहते हैं तो आप इसको सेलेक्ट करिएगा। अगर आप न्यू रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आपको पहले वाले ऑप्शन को ही सेलेक्ट कर लेना है। जैसे पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेगा उसके बाद आपको अपना जनपद को सेलेक्ट करना होगा, अपने ब्लॉक को सेलेक्ट करना होगा, अपने ग्राम पंचायत नेम को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ग्राम पंचायत नेम को सेलेक्ट करेगा, अपने राजस्व का नाम, जो भी आपके राजस्व का नाम होगा उसको आपको सेलेक्ट कर यहाँ पे टाइप कर देना है। इसके बाद आवेदक की श्रेणी, आप किस श्रेणी में आते हैं, APL या BPL, आपका कौन सा कार्ड है, जो राशन कार्ड होता है वो आपका APL है या फिर BPL है, उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आवेदक का नाम, जिनके नाम आप ऑनलाइन आवेदन कर रहे हैं उनका यहाँ पे नाम टाइप कर देना है, उनके पिता का नाम यहाँ पे टाइप करना है। आवेदक का मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे टाइप कर देना है, आवेदक का आधार नंबर आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। इतना करने के बाद यहाँ पे आवेदक का बैंक पासबुक अकाउंट नंबर जो रहेगा वो आपको यहाँ पे टाइप करना है, बैंक का नाम यहाँ पे टाइप करना है, उनके IFSC code को यहाँ पे टाइप कर देना है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे नीचे देखने को मिलता है आवेदक के घर की फ़ोटो जो कि 20 KB में होनी चाहिए और उसका फोटो, एक घर का फोटो मतलब उनके साथ में फ़ोटो होना चाहिए और वो फोटो को यहाँ पे एक चूज फाइल पे क्लिक करके अपलोड कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आवेदक के आधार के कार्ड की प्रति फोटोकॉपी वो जो फोटोकॉपी रहेगी आधार कार्ड की वो भी 20 KB में होनी चाहिए और उसको भी यहाँ पे अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आवेदक के बैंक पासबुक के प्रति आपको देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पे बैंक पासबुक भी अपलोड कर देना है। जिनका यहाँ तीनों का जो साइज़ है वो 20 KB होना चाहिए। तो 20 KB के आप 20 KB कैसे करना है उसका वीडियो पहले से चैनल में बना हुआ है, तो उसका लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ले लेके साइज़ को आप कम ज़्यादा वहाँ से कर सकते हैं। इतना कर लीजिएगा। करने के बाद यहाँ पे एक सेव का ऑप्शन देखने को मिलता है, आपको सेव वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, तो आपका एक रेफरेंस नंबर जनरेट हो जाएगा और यहाँ आपको थोड़ा दिन वेट करना पड़ेगा। जो रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पे मिल जाता है वो रेफरेंस नंबर आपको यहाँ पे नोट कर लेना है। जो एक रिसिप्ट आपको जनरेट होगा और रिसिप्ट को फोटो को वहाँ पे जाके कहीं भी दुकान पे उसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, अपने घर का एक फ़ोटो, अपना एक आधार कार्ड, जिनके नाम आप ऑनलाइन आवेदन किए हुए हैं उनका एक आधार कार्ड, उनका बैंक पासबुक लेके और जो एक रिसिप्ट मिला रहेगा उसको ले जाके अपने जो भी आपके गांव के ग्राम प्रधान होंगे उनसे जाके उनको जमा कर देना है। उनको जमा कर दीजिएगा या फिर अपने ब्लॉक पे चले जाना है, ब्लॉक पे अपना जमा कर देना है और वहाँ पे बता देना है कि हम ऑनलाइन आवेदन कर दिए हैं। मैं अगर अब आप ले जाके अगर आप हार्ड कॉपी जमा कर देते हैं तो उससे क्या होगा कि वो आपका वेरीफाई करेंगे। अगर आप एलिजिबल पाए जाते हैं तो आपके अकाउंट में 12,000 रुपये ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे शौचालय बनवाने के लिए। तो ये उत्तर प्रदेश वालों के लिए है। अगर आप उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो आप इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप किसी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो उसका वीडियो पहले से ही चैनल पर बना हुआ है, उसका लिंक हम वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से जाके वीडियो को देख के आप वहाँ से अदर स्टेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आ गई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे।